स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को डे एन आर एल एम से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही डे एन आर एल एम में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंच सूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंच सूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं, जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है। जैसा कि आप दीदी जानती हैं कि डे एन आर एल एम में स्वास्थ्य को भी महत्व दिया गया है। स्वास्थ्य व पोषण में सुधार के लिए बदलाव को प्रेरित करती सामुदायिक संस्थाएँ, जी हाँ, डे एन आर एल एम सामुदायिक संस्थाओं के संवर्धन और सशक्त आजीविका माध्यमों के विकास के जरिए ग्रामीण गरीबी उन्मूलन के लिए ग्रामीण विकास मंत्रालय का एक प्रमुख कार्यक्रम है। जुलाई 2020 तक करीब 7 करोड़ परिवारों को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत तिरसठ लाख स्वयं सहायता समूहों एसएचजी से जोड़ा गया है। सामुदायिक संस्थाएँ पोषण अभियान, स्वच्छ भारत अभियान, ग्राम पंचायत विकास योजना आदि जैसी आजीविका और अन्य सामूहिक गतिविधियों में सक्रिय रूप से लगी हुई है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान सामुदायिक संस्थानों ने मास्क, सैनिटाइजर का उत्पादन, कोविड नाइन्टीन के निवारण उपायों को लेकर जागरूकता पैदा करने, सामुदायिक रसोई चलाने जैसी तमाम गतिविधियां कर प्रभावी ढंग से काम कर किया है। यह इन सामुदायिक संस्थाओं की अपार क्षमता और उभरती जरूरतों पर प्रतिक्रिया देने के सामर्थ्य को प्रदर्शित करता है। समुदाय के समग्र विकास के उद्देश्य से राष्ट्रीय मिशन सामाजिक समावेश और सामाजिक विकास के एजेंडे पर ध्यान देने के साथ-साथ गांव के गरीब परिवारों की गरीबी उन्मूलन की दिशा में काम कर रहा है। स्वास्थ्य और पोषण की स्थिति में सुधार के लिए दोनों पोषण केंद्रित और भोजन पोषण स्वास्थ्य और डब्ल्यू ए एस एच से संबंधित मुद्दों से संबंधित महत्वपूर्ण संदेशों पर ध्यान दिया जा रहा है। फिलहाल यह सरकार की ओर से जोर देने वाली सबसे महत्वपूर्ण राष्ट्रीय प्राथमिकताओं में से एक है, जो पोषण अभियान, फिट इंडिया अभियान, स्वच्छ भारत अभियान, जल शक्ति आदि जैसे पहलों से भी स्पष्ट होता है। आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए समुदाय का सर्वोत्तम स्वास्थ्य और पोषण महत्वपूर्ण है। इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए राष्ट्रीय मिशन का अप्रोच सामुदायिक संस्थानों को मजबूत करने के लिए अच्छे स्वास्थ्य और पोषण की स्थिति के महत्व को समझने, उनके अधिकारों का उपयोग और गुणवत्तापूर्ण सेवा वितरण पर है। अनुशासित स्वास्थ्य और पोषण प्रथाओं को अपनाने के लिए मिशन व्यवहार परिवर्तन को बढ़ावा देने पर ध्यान केंद्रित कर रहा है। इसके लिए प्रमुख व्यवहारों पर जागरूकता और गुणवत्तापूर्ण सेवाओं की मांग के सृजन, सामुदायिक संस्थानों की क्षमता बढ़ाने, सेवाओं तक बेहतर पहुँच और D A Y N R L M के तहत उद्यमों की स्थापना कर एस एच जी सदस्यों द्वारा उत्पादित सस्ते सैनिटरी नैपकिन, पौष्टिक स्नैक्स आदि जैसे उत्पादों के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए संबंधित विभागों के साथ सहयोग किया जा रहा है। विश्व बैंक, बिल एवं मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन और यूनिसेफ के सहयोग से राज्य मिशनों जैसे बिहार जीविका, छत्तीसगढ़ बिहान, ओडिशा ओडिशा आजीविका मिशन, महाराष्ट्र उम्मेद, आंध्र प्रदेश आदि ने सामुदायिक संस्थानों में स्वास्थ्य और पोषण हस्तक्षेपों का एकीकरण शुरू किया है और कार्यान्वयन के अनुभव से उत्साहजनक परिणाम और सीख मिली है। सीखने से अधिकतम लाभ लेने के लिए राष्ट्रीय मिशन ने अन्य राज्य मिशनों को प्रोत्साहित करना शुरू किया है, जिससे वे राज्य के विशिष्ट मुद्दों और प्राथमिकताओं के अनुकूल हस्तक्षेप शुरू कर सकें। जन आंदोलन पोषण अभियान के तहत स्वयं सहायता समूह के सदस्यों तक महत्वपूर्ण संदेशों के प्रसार में सहयोग के लिए ग्रामीण विकास मंत्रालय महिला और बाल विकास मंत्रालय के साथ मिलकर काम कर रहा है। ऐसा समझा गया है कि स्वयं सहायता समूह के लगभग सात करोड़ सदस्य संदेशों को अपने घरों और समुदाय के अन्य सदस्यों को आगे बढ़ाएँगे। राज्य मिशनों में पोषण अभियान के तहत आयोजित कार्यक्रमों में मंत्रालय भाग ले रहा है। पिछले साल पोषण माह के दौरान मिशन ने ग्यारह दशमलव उनतालीस लाख गतिविधियाँ आयोजित की, जिसमें सोलह दशमलव उनतालीस करोड़ प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया। इस साल भी राज्य मिशनों में पोषण माह आयोजित किया जा रहा है और स्तनपान, पूरक आहार, गंभीर कुपोषण वाले बच्चों की जल्द पहचान के महत्व और पोषण उद्यान को बढ़ावा देने के लिए गतिविधियों का आयोजन किया है। राज्य मिशनों को सलाह दी गई है कि वे पोषण माह के दौरान गतिविधियों का संचालन करते समय कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल का गंभीरता से पालन करें। राज्य मिशनों से प्राप्त शुरुआती जानकारी के अनुसार समूह बैठकों में तय विषयों पर चर्चा, स्थानीय खाद्य पदार्थों से बने पौष्टिक व्यंजनों पर प्रतियोगिताएँ, पोषण रंगोली, पोषण उद्यान को बढ़ावा देने, आशा और आंगनबाड़ी आदि के साथ समन्वय कर गतिविधियाँ आयोजित की जा रही है। पोषण माह जैसे कार्यक्रम संबंधित विभागों और अग्रिम पंक्ति के अधिकारियों के बीच बेहतर सहयोग और समन्वय स्थापित करने का एक अच्छा अवसर है। हालाँकि वांछित लक्ष्यों को हासिल करने के लिए अग्रिम पंक्ति कर्मचारियों के बीच सहयोग और समन्वय के लिए तेजी बनाए रखने और नियंत्रण निरंतर तंत्र के निर्माण की जरूरत है। यह मौजूदा कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, जो बेहतर पहुँच सुनिश्चित करने के प्रयासों के साथ साथ सेवा वितरण और प्रतिरक्षा के निर्माण, पौष्टिक आहार, कोविड नाइन्टीन के निवारक उपायों को अपनाने और कोविड नाइन्टीन से संक्रमित होने से बचने के लिए स्वास्थ्य संबंधी व्यवहार को बढ़ावा देने और इसके प्रतिकूल प्रभावों को कम करने जैसे प्रशासनिक मुद्दों को बढ़ावा देने की मांग करता है। राष्ट्रीय मिशन के सामर्थ्य यानी सामाजिक पूंजी के दम पर मई और जून 2020 के दौरान कोविड नाइन्टीन के निवारक उपायों पर राष्ट्रव्यापी प्रशिक्षण आयोजित किए गए थे।
जिसमें स्टाफ और सामुदायिक कैडर भी शामिल थे। राष्ट्रीय मिशन के तहत राष्ट्रीय मिशन प्रबंधन यूनिट के द्वारा ब्लॉक स्तर पर ऑनलाइन प्रशिक्षण प्रदान किया गया। इसमें तकनीकी एजेंसियां जैसे राष्ट्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज संस्थान, बिल और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन के सहयोग वाली टी आर आई एफ और प्रोजेक्ट कंसर्न इंटरनेशनल और यूनिसेफ के सहयोग से रोशनी सेंटर के साथ लेडी इरविन कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय का भी सहयोग रहा। आगे एस एच जी और सामुदायिक स्तर पर कैस्केड मोड में प्रशिक्षण प्रदान किए गए। इन प्रशिक्षणों के माध्यम से मिशन के कर्मचारियों के साथ साथ एसएचजी और समुदाय के पाँच करोड़ से अधिक सदस्यों को कवर किया गया। अगर दीदी आप स्वास्थ्य सखी बनना चाहती हैं, जी हाँ, आपको बता दें कि अगर आप स्वास्थ्य सखी बनना चाहती हैं तो आपका चुनाव किस प्रकार होगा। आपके गांव में समूह बनाने के बाद ग्राम संगठन बनाया गया होगा। उसी ग्राम संगठन में से जो इसी सदस्य रहती हैं, जी हाँ, हर समूह की पदाधिकारी, अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष ग्राम संगठन की इसी सदस्य होती हैं। उसी इसी सदस्य में से एक सदस्य को स्वास्थ्य सखी बनाया जाता है। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना है, क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो हो जा रहा है दीदी। तो इसी टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं। धन्यवाद। जय आजीविका।